हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में bihar police fireman result के बारे में बात करने वाले हैं। आप सभी को पता है कि 27 मार्च को bihar police fireman का एग्जाम लिया गया था और आज 1 अगस्त हो चुके हैं, यानी कि एग्जाम समाप्त हुए चार महीने से अधिक का समय बीत चुका है, लेकिन अभी तक bihar police fireman का रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। रिजल्ट नहीं आने के कारण जितने भी कैंडिडेट फिजिकल की तैयारी कर रहे थे, अब उनका मन फिजिकल की तैयारी करने में भी नहीं लग रहा है। फिजिकल के कारण वे दूसरे एग्जाम की भी तैयारी नहीं कर पा रहे हैं। तो इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले कि bihar police fireman का रिजल्ट कब तक आ सकता है और अभी आप लोगों को फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए, यानी सारी जानकारी इसके रिलेटेड मिलने वाली, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले उन सभी कैंडिडेट के बारे में बात करते हैं जो कि अभी bihar police fireman के फिजिकल का भी तैयारी कर रहे हैं और दूसरे एग्जाम का भी तैयारी कर रहे हैं। क्या उन्हें फिजिकल की तैयारी अभी छोड़ देना चाहिए? तो मैं आप सभी से यही कहना चाहता हूँ कि आप लोग फिजिकल की तैयारी करना बिल्कुल भी ना छोड़ें, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद आप लोगों को फिजिकल की तैयारी करने के लिए उतना समय नहीं दिया जाएगा। इसलिए आप लोग कम से कम एक टाइम फिजिकल की तैयारी अवश्य करें। उसके बाद बचे समय में आप लोग दूसरे एग्जाम की भी तैयारी आसानी से कर सकते हैं। अगर आप लोगों का कट ऑफ के आसपास नंबर आ रहा है तो आप लोग फिजिकल की तैयारी कम से कम एक टाइम अवश्य करें। यानी कि अगर आप लोग जनरल मेल कैंडिडेट हैं, अगर आप लोगों के अठहत्तर से इक्यासी क्वेश्चन, बीसी मेल के पचहत्तर से अठहत्तर क्वेश्चन, ईबीसी मेल के बहत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन, ईडब्ल्यूएस मेल के चौहत्तर से सतहत्तर क्वेश्चन, एससी मेल के अड़सठ से लेकर इकहत्तर क्वेश्चन, एसटी मेल के तिहत्तर से लेकर पचहत्तर क्वेश्चन। उसके बाद फीमेल की बात करें तो फीमेल जनरल में अगर आपके पैंसठ से लेकर अड़सठ क्वेश्चन, बीसी मेल में, बीसी फीमेल में बासठ से लेकर पैंसठ क्वेश्चन, ईबीसी फीमेल में उनसठ से लेकर बासठ क्वेश्चन, ईडब्ल्यूएस फीमेल में साठ से लेकर तिरसठ क्वेश्चन, एससी फीमेल में चौवन से लेकर संतावन क्वेश्चन, एसटी फीमेल में इक्यावन से लेकर चौवन क्वेश्चन के आसपास सही हो रहे हैं तो आप लोग फिजिकल की तैयारी कम से कम एक टाइम अवश्य करें। अगर बात करें रिजल्ट की, यानी कि bihar police fireman का रिजल्ट कब तक आ सकता है, तो सीएसबीसी आयोग के जो अध्यक्ष थे के एस द्विवेदी साहब, उनका कार्यकाल छः महीने तक बढ़ा दिया गया है। आप सभी देख सकते हैं कि कुछ दिन पहले न्यूज़पेपर में दिया गया था कि सरकार ने केंद्रीय चयन परिषद के अध्यक्ष के एस द्विवेदी का कार्यकाल छः माह के लिए बढ़ा दिया है। गृह विभाग ने बुधवार को इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। उनको तीन वर्षों के लिए 20 जुलाई 2019 में केंद्रीय चयन परिषद का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। उन्नीस सौ चौरासी बैच के बिहार कैडर के आईपीएस अधिकारी के एस द्विवेदी बिहार के डीजीपी के पद से जनवरी उन्नीस में सेवानिवृत्त हुए थे। विस्तारित कार्यकाल की गणना 21 जुलाई 2022 से होगी। तो सीएसबीसी आयोग के अध्यक्ष का जो कार्यकाल छः महीने तक बढ़ा दिया गया, इसी छः महीने में bihar police fireman का भी पूरी भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट करा ली जाएगी। इसी छः महीने के अंदर रिटन टेस्ट का रिजल्ट जारी किया जाएगा, उसके बाद फिजिकल टेस्ट लिए जाएंगे, उसके बाद मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। रिटन टेस्ट का रिजल्ट जारी होने के कम से कम एक महीने के बाद फिजिकल टेस्ट लिए जाएंगे। फिजिकल टेस्ट भी लगभग 20 से 25 दिनों तक चलने वाले हैं। फिजिकल टेस्ट हो जाने के लगभग दो से तीन महीने के अंदर मेरिट लिस्ट जारी कर दिया जाएगा। अगर बात करें रिटन टेस्ट का रिजल्ट कब तक दिया जाएगा, तो आप सभी को पता है कि कुछ दिन पहले न्यूज़पेपर में दिया गया था कि bihar police fireman के कुछ कैंडिडेट का 100 से अधिक कैंडिडेट का ओएमआर सीट गायब हो गया था। ओएमआर सीट गायब होने के कारण ही रिजल्ट में आप सभी को डिले देखने को मिल रहा है। अगर बात करें रिजल्ट कब तक आ सकता है, तो अगस्त में आप सभी को रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अगस्त में बात करें तो 15 अगस्त के बाद ही आप सभी को रिजल्ट देखने को मिल सकता है। 15 अगस्त के पहले रिजल्ट आने का बहुत ही कम चांस है। 15 अगस्त के बाद ही आप सभी को bihar police fireman का रिजल्ट देखने को मिल सकता है। तो देखिए मैक्सिमम चांस है कि अगस्त में ही आप सभी को bihar police fireman का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो bihar police fireman result के रिलेटेड जैसे ही कोई और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके अलावा आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।